नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, आपको समझाता है India से कैसे एक्सपोर्ट करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको इसके लिए बनाने रहेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंड आपको करना है। तो इन सारे सवालों के बारे में सारे जवाब आपको हमारे यूट्यूब channel के माध्यम से प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब channel पर नए हैं तो हमारे channel को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको समझ में आए कि India से किस तरीके से एक्सपोर्ट जो है स्टेप बाय स्टेप शुरू किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे LOI के बारे में, letter of intent क्या होता है, कौन प्रोवाइड कराता है, कब लेना होता है, किस टाइम पे ये आपको मिलता है और इसके बाद आपको क्या करना होता है। सो LOI के बारे में कंप्लीटली अगर आपको जानकारी चाहिए तो पूरा इस वीडियो को आप एंड तक देखें, जिससे आपको समझ में आए LOI क्या है, कब कौन देता है, कब आपको लेना है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, LOI को समझने से पहले पूरे एक्सपोर्ट के प्रोसीजर को समझना पड़ता है कि एक्सपोर्ट का प्रोसीजर किस तरीके से काम करता है, क्योंकि जनरली जब भी आपको एक ऑर्डर आता है उसके बाद आप उसको प्रोसेस करते हैं और उसका कस्टम करा के मटेरियल जो है पोर्ट पे लोड करवा देते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर किस तरीके से काम करता है, LOI इसमें कहाँ आता है, कब आता है, कौन देता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। सो LOI का मतलब होता है letter of intent. जैसे कि इंटेंट का मतलब इंटेंशन शो करना कि I want to buy your product, मतलब मैं आपका प्रोडक्ट खरीदना चाहता हूं। तो जब भी कोई जो बायर होता है वो इस, इस तरीके का इंटेंशन शो करता है, इसका मतलब होता है कि आपको जो है उस प्रोडक्ट की प्राइस बना के अभी दे देनी है। अगर आपके पास कभी भी कोई ऑर्डर आता है तो बायर अपनी तरफ से LOI बना के देता है। तो letter of intent हमेशा बायर बना के देता है सेलर को। देखिए, जब सबसे पहले आप अपना बिजनेस सेटअप कर लेंगे, लाइक आप पोर्ट रजिस्ट्रेशन, CHA वगैरह अपॉइंट करना, कंपनी के फॉर्मेशन कर लेना, या जो भी अदर डॉक्यूमेंट होते हैं वो सारे आपको बनाने होते हैं। जैसे आपका जीएसटी सर्टिफिकेट आप सबसे पहले बनाते हैं, फिर बैंक अकाउंट आप ओपन करते हैं, बैंक से आप एडी कोड लेटर लेते हैं, import export कोड आप लेते हैं, आरसीएमसी के लिए आप अप्लाई करते हैं, पोर्ट रजिस्ट्रेशन आप करवाते हैं और उसके बाद CHA अपॉइंट करते हैं। तो ये पूरा एक प्रोसीजर रहता है। इसके बाद क्या होता है कि आप बायर फाइंडिंग करने का प्रोसीजर शुरू करते हैं। मतलब आप डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से, लाइक आप फेसबुक के थ्रू, लिंक्डइन के थ्रू, या आप जो है डायरेक्ट मार्केटिंग करते हैं, ट्रेड फेयर ज्वाइन करते हैं, सोशल मीडिया जो भी नेटवर्क है, आप जिस तरीके से भी करना चाहते हैं, डेटा वगैरह, इनसे आप बायर फाइंडिंग की कोशिश करते हैं। तो जब आप बायर फाइंड करना चालू करते हैं और आपको फाइनली कोई बायर मिलता है, या किसी भी कंट्री से आपको बायर मिलता है या किसी प्रोडक्ट के लिए आपको बायर मिलता है, तो वो सबसे पहले आपको देता है LOI।
तो LOI अब सबसे पहले देने का मेरा मतलब ये कि LOI हर एक बायर भी आपको नहीं देता है, कई बार सीधा परचेज ऑर्डर आता है और फिर उस पर हमारा काम हो जाता है। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे LOI हर बार हर बायर की तरफ से और हर कंट्री से LOI नहीं मिलता। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि LOI तो मिल ही नहीं रहा है, कैसे काम करेंगे, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। LOI जो है एक ऑक्सिलरी डॉक्यूमेंट है, ये कोई प्रिंसिपल डॉक्यूमेंट में आता भी नहीं है। तो यहाँ पे अगर LOI नहीं भी मिल रहा है तो भी आपको काम करना है, मतलब डायरेक्ट बायर से परचेज ऑर्डर आ जाए या मेल पे आपको कोई ऑर्डर आ जाए तो भी आपको काम करना है। तो LOI एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो नहीं भी हो रहा है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बट ये आता कब है, जब आप बायर से बात करते हैं, बायर को से अपना डिस्कशन करते हैं पूरा, तो बायर वहां पे इंटेंशन शो करता है कि ठीक है मैं ये प्रोडक्ट लेना चाहता हूं, तो वो आपको यहाँ पे LOI बना के देता है, जिसमें बायर सेलर की डिटेल्स वगैरह और जनरल इन्फॉर्मेशन, वो क्या प्रोडक्ट लेना चाहता है, कितना लेना चाहता है, कितनी क्वांटिटी में, एक टेंटेटिव प्राइस वगैरह भी वो मेंशन कर सकता है, कौन से पोर्ट से लोड होगा, कौन से पोर्ट पे जाएगा और उसकी टर्म्स कंडीशंस क्या रहने वाली है इसके अंदर, वो आपको LOI यहाँ से देता है। बाद LOI जब आपको मिल जाता है तो कई बार यहाँ पे हमें परफॉर्मा इनवॉइस देना पड़ता है, फिर वापस से परचेज ऑर्डर बायर की तरफ से आता है। तो ये एक प्रोसीजर होता है। कई प्रोसीजर में क्या होता है कि LOI नहीं आता, सीधा परचेज ऑर्डर आता है। जब बायर सेलर पहले डिस्कशन कर लेते हैं प्राइसिंग की, यहाँ सीधा सीधा परचेज ऑर्डर बायर की तरफ से आता है और फिर आप परफॉर्मा इनवॉइस बना के दे देते हैं। तो कई लोग कंफ्यूज होते हैं, सर परचेज ऑर्डर बाद में आता है, पहले आता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये LOI अगर पहले आ जाता है तो उसके बाद आप सीधा परफॉर्मा इनवॉइस बना के दे सकते हैं बायर को, कि बायर ने बोला कि भाई मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए, या तो आप प्राइस जो है मेल पे दे सकते हैं, मेल पे देने के बाद वापस से परचेज ऑर्डर देगा और इसके बाद आपको परफॉर्मा इनवॉइस देना है। या फिर जनरली होता क्या है कि आपको LOI आया कि इंटेंशन शो किया बायर ने कि I want to buy this product और ये इस तरीके की टर्म्स कंडीशन रहेगी। यहाँ पे फिर आपको एक परफॉर्मा इनवॉइस डेवलप करना है, पीआई आपका डेवलप करना है, जिसको एक कच्चा बिल भी हम कह सकते हैं, मतलब एंट्री लेवल बिल या entry level contract between buyer and seller we can say. यहाँ पे आपको जो है परफॉर्मा इनवॉइस बना के अपने बायर को दे देना होता है और उसमें वो सारी टर्म्स कंडीशन जो बायर ने डाली, प्लस आप जो भी एडिशनल ऐड करना चाहते हैं और अपना pricing, payment term, shipping term, delivery term, सब कुछ उसके अंदर आप जो है मेंशन करते हैं, एक्सपोर्टर इंपोर्टर का नाम, और फिर बायर को भेजते हैं। बायर इसी बिहाफ पे फिर आपको फाइनली परचेज ऑर्डर भी इशू कर देता है कि भाई अब मुझे ये प्रोडक्ट इतना इस तरीके से चाहिए, तो परचेज ऑर्डर भी आ सकता है, नहीं तो फिर आपको जब परफॉर्मा इनवॉइस साइन करके दे दिया है बायर ने, तो वहां से भी आप ऑर्डर को प्रोसेस करना चालू कर सकते हैं। तो LOI के बाद कई बार परचेज ऑर्डर आता है, नहीं भी आता है। तो ये सब डॉक्यूमेंट चाहे परचेज ऑर्डर हो, LOI हो, परफॉर्मा इनवॉइस हो, ऐसा कोई बड़ा रोल प्ले नहीं करते हैं export import business के अंदर। मतलब ये सब ऑक्सिलरी डॉक्यूमेंट नहीं भी आएंगे। Let's suppose buyer ने आपको कॉल पे ऑर्डर दे दिया, इसका मतलब ये थोड़ी हम ऑर्डर प्रोसेस नहीं करेंगे। बायर ने कॉल पे ऑर्डर दिया, आपने परफॉर्मा इनवॉइस बनाया और बायर से साइन और सील कंफर्मेशन उसका ले लिया और आप ऑर्डर को प्रोसेस कर देंगे। तो यहाँ पे किसी भी तरीके से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि LOI नहीं आया है, ये नहीं आया, वो नहीं आया है, ऐसा कुछ नहीं है। एक्सपोर्ट बहुत सिंपल है, सीधा है, ऐसे कोई इंटरनेशनल रूल नहीं है, ऐसा कोई रूल्स नहीं है इसी तरीके से काम करना पड़ेगा, LOI आएगा फिर पीआई बनाना है फिर ये करना है, ऐसा कोई सिस्टम में नहीं है।
आप ये सिर्फ हम अपने हिसाब से चीज़ों को सिस्टमेटिक वे में लाने के लिए हम अपनी तरफ से इन सब चीज़ों को डिज़ाइन करते हैं। पीआई वगैरह साइन कंफर्मेशन ले लिया जाता है बायर से ताकि भाई ऑर्डर कंफर्म हो जाए। अब बायर अगर बाद में मना कर दे ऑर्डर से तो आप पीआई को लेके कहाँ जाओगे? तो पीआई भी ऐसा कोई डॉक्यूमेंट नहीं है जिससे ये कंफर्मेशन हो गया है कि बायर ने ऑर्डर कंफर्म कर दिया या कुछ भी, बाद में मना भी कर सकता है। तो बट क्या होता है कि जनरली अगर आपने पीआई के बेसिस पे एडवांस पेमेंट ले लिया है तो फिर बायर उस केस में मना नहीं करता है। तो ये सब एक ऑक्सिलरी डॉक्यूमेंट है, जब आपके मेन डॉक्यूमेंट बन जाते हैं तब फिर बायर बिल्कुल भी मना नहीं करता है ऑर्डर लेने से या किसी भी तरीके से। बट पीआई हो गया है या जैसे उसने LOI भी दे दिया है, अब आपको लग रहा है कि ये तो कंफर्म हो गया, हो सकता है वो उस LOI में चेंज करा दे, हो सकता है वो परचेजिंग ऑर्डर में चेंज करा दे। तो ये LOI हो गया, परचेज ऑर्डर हो गया, दोनों ही एक ही तरीके की टर्म्स पे काम करते हैं, एक ही बात है। आ, बस परचेज ऑर्डर में जो आप लोगों की प्राइस डिसाइड हो जाती है वो भी उसके अंदर मेंशन हो जाती है, ये भी बायर की तरफ से आता है। तो LOI, परचेज ऑर्डर, ये दोनों बायर देते हैं अपने सेलर को, और जो है सेलर यहाँ से परफॉर्मा इनवॉइस बना के अपने बायर को देता है और उससे साइन और seal confirmation copy of proforma invoice ले ली जाती है। तो अब जब साइन सील कंफर्मेशन कॉपी आ गई है, इसका मतलब अब ऑर्डर कंफर्म है और अब आप ऑर्डर को प्रोसेस कर सकते हैं। तो यहाँ एडवांस पेमेंट आप ले लें अपने बायर से, उसके बाद ऑर्डर बनाएं, ऑर्डर को तैयार करें, ऑर्डर तैयार होने के बाद कंटेनर्स को बुक करें या फ्लाइट्स बुक करें और उसके बाद मटेरियल को डिस्पैच करें। पोर्ट पे आपका सीएच आपके मटेरियल का कस्टम कराएगा और उसको जहाज पे बाई एयर बाई शिप भी मोड से आपका एक्सपोर्ट होना है उस पर आपका मटेरियल लोड किया जाता है। मटेरियल एक्सपोर्ट हो जाता है, सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट किए जाते हैं, बायर को दिखाए जाते हैं, अगर कुछ पेंडिंग पेमेंट है तो डलाया जाएगा और फिर सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनली बायर को कुरियर किए जाते हैं। तो इस तरीके से आपका ये एक्सपोर्ट होता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि LOI क्या है। अगर ये नहीं भी आए तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, परचेज ऑर्डर क्या है नहीं भी आए तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बायर आपको मेल पे, कॉल पे, मैसेज पे किसी भी तरीके से ऑर्डर दे सकता है और उस ऑर्डर को प्रोसेस करना है। आप पीआई बना के दे दें, साइन सील कंफर्मेशन ले लें और बहुत ईजी वे में आप पेमेंट डलाने के बाद अपने ऑर्डर को प्रोसेस कर सकते हैं। तो ये कोई स्टैंडर्ड प्रोसेस ऐसा नहीं है कि भाई ये आपको ऐसे ही फॉलो करना पड़ेगा, आप अपने हिसाब से चीज़ों को export import में डिजाइन भी कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपके सारे क्वेरी एंड डाउट इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली export एंड इंपोर्ट, तो मैं लेके आया हूं आपके लिए एक सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन, जिसके अंदर मैं प्रैक्टिकली आपको सिखाता हूं कि India से एक्सपोर्ट कैसे करें, India में इंपोर्ट कैसे करें। कोई भी थ्योरिकल बातें नहीं होती है, कोई सिस्टम की कोई बात नहीं है, आपको वही चीजें सिखाई जाएगी जो एक्चुअल में एक्सपोर्ट में काम आती है। मैं आपको दिखाता हूं कि मैं कैसे एक्सपोर्ट करता हूं, मैंने कैसे बायर बनाया, लाइव बायर फाइंडिंग आप सब हम सब मिलकर करते हैं, हम गूगल पे कैसे सर्च करना है, बायर कैसे फाइंड करना है, सब कुछ आपको लाइव दिखाया जाता है। लाइव डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन आपको बताया जाता है कि परफॉर्मा इनवॉइस कैसे बनेगा, परचेजिंग ऑर्डर कैसे बनेगा, कमर्शियल इनवॉइस कैसे बनता है, शिपिंग बिल में क्या डिटेल आपकी होनी चाहिए, सब कुछ आपको लाइव और प्रैक्टिकली बताया और सिखाया जाता है। आपको यहाँ पे पूरा बताया जाएगा कि किस तरीके से अगर हम पूरा कोई थ्योरिकल प्रोसेस को भी कवर करते हैं तो हम क्लास के अंदर ये सारी चीजें आपको लाइव दिखाते हैं कि बाहर से इस तरीके से बात करी, फिर ऑर्डर आया, फिर पेमेंट आया, फिर हमने इनवॉइस भेजा, कस्टम क्लियरेंस कराया, तो ये सब कुछ चीज़ें भी आपको स्टेप बाय स्टेप लाइव जो है क्लास के अंदर बताई और पढ़ाई जाती है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन घर पे बैठ के आप ज्वाइन कर सकते हैं, या आप जो है थ्री डेज का ऑफलाइन ट्रेनिंग सेशन भी कोटा राजस्थान में आके ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रेनिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिस पे हम export import से रिलेटेड सारी जानकारी जो है लेटेस्ट अपडेटेड नॉलेज जो है उस पर शेयर करते रहते हैं। आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे भी आपको latest export import related updated knowledge मिलती है। आपको और भी कोई जानकारी चाहिए, आप हमारी वेबसाइट www.connectingindiaeximsolution.co.in पर विजिट कर सकते हैं। या कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपकी, या आप कंसल्टेंसी चाहते हैं तो हमारी पेड कंसल्टेंसी आप ले सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे नंबर पे हमें कांटेक्ट करें। आशा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.